तो यह है क्लासिक 350 मेरे पास रेस्टोरेशन के लिए आया है। बहुत ही गंदी हालत है। तो tank का हालत देख सकते हैं आप। तो सिर्फ tank नहीं, पूरे बाइक का हालत ही बहुत ख़राब है, लेकिन आज के वीडियो में हम सिर्फ tank को पेंट करेंगे। तो tank पे जगह जगह पे डेंट था और बहुत जगह पे कलर भी उड़ा हुआ था, तो रस्टिंग का इशू हो रहा था। तो रस्टिंग का इशू ना हो इसलिए हमने थोड़ा एपॉक्सी प्राइमर मार के रखा है इसके ऊपर। तो अभी हमने डेंट को ठीक कर लिया और पूरे tank को सेंड कर लिया। सेंड के बाद अभी फाइनल प्राइमर मार रहे हैं, ये भी टू का एपॉक्सी प्राइमर है। तो हम इस पे सरफेसर प्राइमर भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन सरफेसर प्राइमर के मुकाबले जो एपॉक्सी प्राइमर है ये ज़्यादा क्वालिटी प्राइमर है, अच्छा क्वालिटी का है। और ये मेटल के साथ जितना मेटल का चीज़ है ना उसके ऊपर ये अच्छा रिजल्ट देता है और कभी भी रस्टिंग का इशू नहीं आता। तो इसलिए मैं कोई भी मेटल पार्ट हो हमेशा मैं एपॉक्सी प्राइमर यूज़ करता हूँ। देखिए, आप अगर अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करेंगे पेंट करते टाइम तो रिज़ल्ट भी अच्छा आएगा और पेंट का जो लाइफ है वो भी बहुत ज़्यादा रहता है। जैसे कि कंपनी का पेंट रहता है वैसे ही उसका भी बहुत अच्छा लाइफ रहता है। तो दो तरह का हम पेंट कर सकते हैं, एक है सस्ते में ख़त्म करो जैसे भी करके दे दो, और एक होता है प्रॉपर अच्छी तरीके से painting करो ताकि वो पाँच दस साल आराम से चला जाए, कुछ नहीं होता उसमें पेंट में। तो यहाँ पे कॉस्टिंग का भी डिफरेंस आ जाता है, लेकिन जो सस्ता वाला पेंट है वो आपको छः महीना या एक साल बाद फिर से ख़राब हो जाएगा, तो फिर से आपका खर्चा होगा। तो इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ जब पेंट कराए एक बार कराए, लेकिन अच्छे क्वालिटी का पेंट कराए ताकि पाँच साल दस साल उसको हाथ ना लगाना पड़े। मार्केट में पाँच सौ रुपये लीटर से लेके पंद्रह हज़ार रुपये लीटर तक पेंट आता है, तो आप समझ गए ना उनमें क्वालिटी का कितना डिफरेंस होगा। तो ये जनरल लोग जो हम कस्टमर होते हैं उनको उतना पता नहीं होता और ये पेंटर वगैरह या वेंडर वगैरह ये बताते भी नहीं आपको। तो आप जहाँ से भी पेंट करवाए हमेशा कौन सा ब्रांड का पेंट यूज़ कर रहा है वो पूछ लेना पेंटर से और थोड़ा रिसर्च कर लेना कि वो ब्रांड का पेंट का क्वालिटी कैसा है, क्योंकि इसमें है ना बहुत सारे स्कैम होते हैं इस painting लाइन में, इसलिए मैं ये सब आपको बता रहा हूँ। तो हमने पहले सोचा था कि इसको मैट फिनिश में करेंगे कलर को, लेकिन बाद में डिसीजन चेंज हो गया, अभी हम इसको ग्लॉस में करेंगे। तो इसलिए मैं अभी बेस कोट के ऊपर sticker अप्लाई कर रहा हूँ। Sticker अप्लाई करने के बाद हम इस पर क्लियर कोट अप्लाई करेंगे। तो ये जो sticker वगैरह है मैंने सब अमेज़ोन से मंगवाया है, तो अगर आपको ख़रीदना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका बाइंग लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाके ख़रीद सकते हैं। तो इसमें हम थ्री डी लोगो वगैरह भी लगाएंगे, तो वो क्लियर कोट अप्लाई करने के बाद जब क्लियर कोट सूख जाएगा थ्री डी लोगो उसके ऊपर लगाएंगे। तो वो देखने के लिए जब मेरा फुल वीडियो आएगा बाइक के रिस्टोरेशन का, उसमें आप ये सब देख सकते हैं। अगर आपका painting के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं हर कमेंट का खुद से जवाब देता हूं। तो चलिए देख लेते हैं कि हमारा tank अभी कैसा बना है।